सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड Easy Classes को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to Simple and Easy Classes. आज की वीडियो रोहिलखंड विश्वविद्यालय और उससे एफिलेटेड सभी कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। साथ ही साथ ये वीडियो बरेली कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ही खास होने वाली है, इसीलिए आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहें। आपको बता दें कि यहाँ पर हम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पीएचडी से रिलेटेड यहाँ पर एक न्यूज़ हम आपको देने वाले हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं बरेली कॉलेज से रिलेटेड भी न्यूज़ है, यहाँ पे आपके मिड सेम से रिलेटेड भी न्यूज़ है, इसके अलावा आपके यहाँ एमएससी से रिलेटेड भी न्यूज़ है। तो इसीलिए हम यहाँ आपको बहुत सारी न्यूज़ेस दिखाने वाले हैं, इसीलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँच सके। देखिए, अगर आप वीडियो को सब्सक्राइब नहीं, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो इसमें आप ही का नुकसान है, क्योंकि जो भी अपडेट्स आती हैं वो आप तक नहीं पहुंच पाएंगी। इसीलिए अगर आप पल पल की अपडेट्स चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पीएचडी में सीधे प्रवेश की अंतिम सूची जारी। आपको बता दें कि पीएचडी में पहले ही जो प्रवेश है वो स्टार्ट हो चुके थे और वो भी हमने अपने वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया था, लेकिन अब इसमें अंतिम सूची जारी कर दी गई है, जिसमें 115 छात्रों ने आवेदन किया था, लेकिन सिर्फ 55 ही प्रवेश को योग्य पाए गए। 60 छात्र प्रवेश के लिए क्वालिफाई नहीं कर सके। शोध निदेशालय की ओर से 55 छात्रों को प्रवेश के लिए सूचना दी जाएगी। इनके प्रवेश नवंबर में होंगे। छात्र शोध निदेशालय की वेबसाइट पर सूची में नाम देख सकते हैं। शोध निदेशक प्रोफेसर सुधीर कुमार ने बताया कि छात्रों की अंतिम सूची जारी कर दी गई है। प्रवेश की सूचना छात्रों को दी जाएगी। पीएचडी में सीधे प्रवेश के लिए विश्वविद्यालय ने सितंबर में निर्देश जारी किए थे। सीधे प्रवेश फेलोशिप पाने वाले छात्रों को ही छात्रों को ही दिए जा रहे हैं। अंतिम सूची में इतिहास में आठ आवेदन में पाँच, जंतु विज्ञान में तीन में से दो, अर्थशास्त्र में तीन में से कोई भी नहीं, रसायन विज्ञान में दो में से दो, अंग्रेजी में सात में से तीन, गणित में दो में से एक, भौतिक विज्ञान में पाँच में से चार, शिक्षा में पंद्रह में सात, प्रबंधन में एक में से कोई भी नहीं, सी एस I T में एक में से कोई भी नहीं, वाणिज्य में चौदह में से छः लोग, ड्राइंग पेंटिंग में दो में से कोई भी नहीं, भूगोल में सात में से चार, हिंदी में सोलह में से छः, विधि में छः में से एक, वनस्पति विज्ञान में पाँच में से चार, राजनीति शास्त्र में नौ में से चार, संस्कृत में पाँच में से चार, समाजशास्त्र में तीन में से एक और उर्दू में एक में से एक छात्र को प्रवेश के लिए योग्य पाया गया है। आप अपनी सूची जो है वो शोध निदेशालय की वेबसाइट पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं अगली न्यूज़ की। बरेली कॉलेज की ये न्यूज़ है जिसमें बताया गया है कि एलएलबी में जो आवेदन की तिथि थी वो आज आखिरी दिन है। मैंने आपको पहले ही अपने वीडियो के माध्यम से बताया था कि एलएलबी में प्रवेश के लिए आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं और उसके लिए सिर्फ आपको एक नवंबर तक का ही टाइम दिया गया है। तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक इसमें आवेदन नहीं किया है वह रात को एक सॉरी बारह बजे तक अपना आवेदन कर दें, एक नवंबर बारह बजे तक अपना आवेदन कर दें। और यहाँ पर साढ़े चार सौ स्टूडेंट्स ने इसमें प्रवेश के लिए अप्लाई कर भी दिया है, जबकि सीट्स इतनी है भी नहीं। लेकिन आपको बता दें कि इसमें मेरिट जारी की जाएगी, तो मेरिट के अकॉर्डिंग आपको सीट मिल सकती है, चांसेस हैं, तो आप इसमें अप्लाई ज़रूर करें। नेक्स्ट की बात करें तो आपको पता ही है कि आपके जो मिड टर्म है उसकी तैयारियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं। मैंने पहले ही आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताया था कि एक नवंबर से हो सकता है कि आपके मिड टर्म की तैयारियाँ स्टार्ट हो जाएं। तो आपको बता दें कि मिड टर्म की तैयारियाँ अब स्टार्ट हो चुकी हैं। नई शिक्षा नीति के तहत शासन के निर्देश पर विश्वविद्यालय ने स्नातक प्रथम वर्ष में मिड टर्म और सेमेस्टर परीक्षाएं कराने के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि कोई भी कोर्स हो, किसी भी सब्जेक्ट से हो, अगर आपने इस साल न्यू एडमिशन लिया है तो आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो सेमेस्टर वाइज होने वाले हैं, क्योंकि कोरोना के कारण दो साल से स्टूडेंट्स को प्रमोट करना पड़ रहा है। इस वजह से सेमेस्टर कराने की तैयारी की जा रही है, जिससे कि अगर इस तरह की कोई भी कंडीशन आ जाती है तो आपको आपके सेमेस्टर के अकॉर्डिंग नेक्स्ट सेमेस्टर में प्रमोट कर दिया जाए। ऐसे में सभी महाविद्यालयों ने अपने स्तर पर परीक्षा की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। परीक्षाएँ भले ही महाविद्यालय कराएंगे, लेकिन उत्तर पुस्तिकाएँ विश्वविद्यालय के द्वारा ही उपलब्ध कराई जाएंगी। बरेली कॉलेज ने मिड टर्म को भी मुख्य परीक्षा की तरह कराने की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं, ताकि छात्र सेमेस्टर और मुख्य परीक्षा की अच्छे से तैयारी कर सकें। इसके लिए जल्दी बरेली कॉलेज परीक्षा का शेड्यूल जारी करेगा। परीक्षाएं नवंबर में होंगी। जिस तरह से विश्वविद्यालय विषय बार परीक्षा की तिथि व पाली निर्धारित करता है, वैसे ही बरेली कॉलेज की करेगा।
जबकि मिड टर्म की परीक्षाएँ विभाग भी अलग अलग करवा सकता है। अन्य महाविद्यालय भी मिड टर्म की तैयारी में जुटे हुए हैं। आपको बता दें, चाहे आप किसी भी कोर्स के हो, किसी भी कॉलेज के हो, अगर आप MjpRU से एफिलिएटेड हैं तो आपकी परीक्षाएँ इस बार सेमेस्टर से होंगी और सेमेस्टर में पहले आपको मिड टर्म के मतलब टेस्ट करवाए जाएंगे, तो मिड टर्म आपके नवंबर में ही होने वाले हैं, इसलिए आप अपनी तैयारियों में लग जाइए। नेक्स्ट बात करें एमएससी गणित की तीसरी मेरिट जारी कर दी गई है बरेली कॉलेज में। यहाँ पर एक नवंबर को प्रवेश लेना होगा स्टूडेंट्स को। प्रवेश समन्वयक डॉक्टर वीपी सिंह ने बताया कि एम कॉम में ईडब्ल्यूएस कोटे में पंजीकरण कराने वाले छात्र भी सोमवार को प्रवेश ले सकते हैं। बताया कि विवि ने पंजीकरण की तिथि दो नवंबर रखी है। सोमवार तक सभी प्रवेश होंगे। गणित की तीसरी मेरिट का इंडेक्स सामान्य ओपन 123.154 से लेकर 122.354, वेटिंग में one two one point eight nine six, E W S में सभी ले सकते हैं और ओबीसी में 112.902 से लेकर 111.626 एंड वेटिंग में 110.122 है। एमएससी सॉरी एससी ओपन में 105.533 से लेकर 103.701 एंड वेटिंग में 102.553 तक ये मेरिट गई है। तो चारों इन्फॉर्मेशन में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे इस तरह की जो भी अपडेट्स हैं आप तक सबसे पहले पहुंच सके। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और एक आपको एक और इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँगी कि अगर आप बीएससी के स्टूडेंट्स हैं तो आपको बता दें कि मैं जो है बीएससी की कुछ वीडियोस भी बनाती हूँ, जिसमें मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करवाती हूँ, उसमें मैं आपको टॉपिक्स एक्सप्लेन करती हूँ। तो आप मेरे चैनल पर जाकर उन वीडियोस को ज़रूर देखें। Thanks for watching this videos.